ये आपके कुछ संविधान से संबंधित क्वेश्चंस हैं और उनके आंसर दिए गए हैं। और याद रखिए ये सभी क्वेश्चंस आपके बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और इनसे आप देखेंगे कि आपकी सिविल सर्विस हो या स्टेट PCS, जब मैं स्टेट PCS की कहता हूँ तो सभी स्टेट में जो एग्जाम होते हैं PCS के वो भी उसमें जुड़ जाते हैं। फिर चाहे आपका यूपी PCS हो, mppsc हो, बिहार, राजस्थान या छत्तीसगढ़ psc हो, और भी आपके एग्जाम हो। और वन डे एग्जाम यानी कि SSC, Bank, Railway, इस तरह की पटवारी, एसआई, दरोगा, पुलिस, शिक्षक भर्ती। देखिए सीधी सी बात कि जहां भी संविधान से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सब के लिए एक क्लास महत्वपूर्ण रहेगी। और आप देखेंगे कि इन, इस क्लास में वही क्वेश्चन शामिल किए गए जो आपके पुराने पेपरों में आ चुके हैं और आने की पूरी संभावना है। संविधान के बारे में तीन डेट पहले मैं बता देता हूं। आप सभी जानते हैं कि एक तो आपकी 15 अगस्त आती है, एक आपकी 26 नवंबर और 26 जनवरी। तो आप सभी को मालूम है कि 15 अगस्त को हमें आज़ादी मिली, 15 अगस्त 1947 को, इसलिए हम 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। 26 नवंबर को आप सभी जानते हैं कि संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 26 नवंबर 1949 को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हो चुका था। और आप देखेंगे 26 जनवरी को हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं, क्योंकि पूरी तरह से एक तरह से हमारी स्वतंत्रता की बात की जाए तो 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से आपका संविधान भी लागू होता है। और इसी दिन आप देखेंगे कई संस्थाओं का एक तरह से जन्म भी होता है। और तो एक तरह से गढ़ के रूप में, स्वतंत्र के रूप में, स्वतंत्रता के रूप में हमें 26 जनवरी को अनुभव होता है। एक देश बनते हैं हम एक तरह से, जो देश के लिए पूरी जरूरतें होती हैं वो हमारे पास उपलब्ध होती हैं। और एक बात, वैसे स्वतंत्रता तो हमें बहुत पहले मिल चुकी थी, हमें मौलिक अधिकार दिए गए हैं। और आप सभी जानते हैं कि मौलिक अधिकारों को आप सोचिए कितने हमारे शहीद हुए हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानी, तब जाकर हम लोगों को ये आज़ादी मिली हुई है। लेकिन हम लोगों को आज भी उसकी कीमत, मतलब हम लोग कुछ नहीं समझते उन्हें, और जो हमें अधिकार मिले हुए हैं ना तो हम लोग उनका प्रयोग कर पाते हैं। तो खैर छोड़िए, अलग बात है। किस एक्ट के माध्यम से ब्रिटिश सरकार ने भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी थी? तो आप सभी ने देखा होगा, हम लोगों ने पिछली क्लास में आपके सभी एक्ट भी देखे हैं। संविधान का जहां से विकास शुरू होता है उसे भी हम लोगों ने देखा था। तो रेगुलेटिंग एक्ट ये 1773 का है। एक्ट ऑफ सेटलमेंट किस वर्ष पारित किया गया था? तो 1781 में। किस अधिनियम के तहत कंपनी के राजनीतिक और वाणिज्यिक कार्यों को पृथक पृथक यानी कि अलग अलग कर दिया गया था? तो याद रखिए था पिट्स इंडिया एक्ट 1784 का। पहला चार्टर एक्ट कब पारित किया गया था? 1793 में।
अंतिम चार, चार्टर एक्ट कब पारित किया गया था? अठारह सौ तिरपन में। भारत के शासन को अच्छा बनाने वाला अधिनियम किसे कहते हैं? अठारह सौ अंठावन के अधिनियम को, ठीक है, भारत शासन अधिनियम को। भारत परिषद अधिनियम कब पारित हुआ? तो याद रखिए अठारह सौ इकसठ में। 1909 के अधिनियम को किस नाम से जानते हैं? मार्ले मिंटो सुधार। हम जब आप लोग देख रहे होंगे कि हम लोगों ने ये आपके सभी एक्ट कवर किए हुए थे, तब भी आपको बताया था कि इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं कि मार्ले मिंटो सुधार किस अधिनियम को कहते हैं, या 1909 के अधिनियम को एक और किस नाम से जानते हैं, तो मार्ले मिंटो सुधार। भारत शासन अधिनियम 1919 को अन्य किस नाम से जानते हैं आप लोग? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार किस वर्ष लागू हुआ? तो 1921 में। साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट किस वर्ष पेश की थी? 1927 में। ये बना था 1930 में पेश की थी, तो याद रखिए। माउंटबेटन योजना कब पेश की गई? 3 जून 1947 को। सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किस अधिनियम को मानते हैं आप लोग? 1909 के मार्ले मिंटो सुधार को। 1935 के अधिनियम में कितनी धाराएं थीं? 321। किसी व्यक्ति ने वर्ष उन्नीस सौ किस व्यक्ति ने 1922 में यह मांग की थी कि भारत के संविधान की संरचना हेतु गोलमेज सम्मेलन बुलाना चाहिए? तो मोतीलाल नेहरू। संविधान सभा का चुनाव किस आधार पर हुआ था? वर्गीय मताधिकार पर। वर्ष 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो ये था आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू। बी आर अंबेडकर कहां से संविधान सभा में निर्वाचित हुए थे? तो बंगाल में। कहां से? बंगाल से। 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा और जो योद्धा प्रांत संविधान का निर्माण करेगी? तो क्रिप्स योजना, इस नाम को भी याद रखिए। संविधान सभा में देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? सत्तर, सेवेंटी। संविधान संशोधन कितने प्रकार से किया जा, जा सकता है? 5। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा के कुल कितने सदस्य होने थे? तीन सौ नवासी। कितने? 389। संविधान सभा के लिए चुनाव कब निश्चित हुए थे? जुलाई 1946 में। किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसके पास है? किसी क्षेत्र को अनुसूचित जाति या जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास। संविधान सभा को कितने मूर्त रूप प्रदान किए गए? संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। और एक तरह से आप लोग इस तरह की क्लासों को एक दो बार देखिए और निकल जाया करिएगा। बढ़िया, एक से दो बार आप लोग बड़े ध्यान से सुना करिए और निकल जाया करिए। भारत में कुछ कुल न्यायालय 25 हो चुके हैं अब, ठीक है, पहले 24 थे। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को। और आप सभी जानते हैं कि अस्थायी अध्यक्ष कौन थे?
आप लोगों को बताना है और आप लोग गूगल से सर्च करिए। और स्थायी अध्यक्ष कौन बने थे इसे भी आप लोग सर्च करिएगा। आपके पास गूगल मोबाइल तो है ना उसकी। पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई थी? 299, यानी कि 299। संविधान सभा में किस किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? हैदराबाद। भारतीय संविधान में किस अधिनियम के ढांचे को स्वीकार किया गया? भारत शासन अधिनियम 1935 के। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर। पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन को। पहली बार राष्ट्रपति शासन आपका, एक मिनट याद रखिए, राष्ट्रपति शासन की बात कर रहे हैं 356, और राष्ट्रीय आपातकाल अलग होता है, ठीक है। संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया था? 1955 में। 1955 में, याद रखना चाहिए आपको, ठीक है। और संविधान सभा का पहला अधिवेशन कितनी अवधि तक चला था? 9 दिसंबर 1946 से 23 दिसंबर 1946 तक, तो इसने इस अवधि में चला था। देश के स्वतंत्र होने के पश्चात संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 31 अक्टूबर 1947 को। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? लीजिए आपका आंसर भी मिल गया जो पीछे पूछा था, सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान निर्माण की दिशा में पहली कार्य उद्देश्य प्रस्ताव 22 जनवरी 1947 को यह प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ये क्वेश्चन आप देखेंगे कई बार पूछा जा चुका है। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? बी एन राव। सलाहकार बी एन राव, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? जनता में। आप देखते हैं कि जनता राजा होती है लेकिन भिखारी बनी हुई है क्योंकि जागरूक नहीं है, ठीक है। भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह। प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति मोरारजी देसाई थे। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? हमारे राष्ट्रपति साहब। भारतीय संविधान की किस भाग को उसकी आत्मा की व्याख्या प्रदान की गई है? तो याद रखिए यह प्रस्तावना को। और भारतीय संविधान की आत्मा देखिए आप लोग आर्टिकल 32 को किसने कहा था? भीमराव अंबेडकर साहब ने। केरल का उच्च न्यायालय एर्नाकुलम। राज्यसभा के लिए प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधियों का निर्वाचन कौन करता है? विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, जो आपके एमएलए होते हैं ना, जिन्हें आप लोग विधायक कहते हैं, वही करते हैं।
दीवानी मामलों में संसद के सदस्यों को किस दौरान गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है? संसद के सत्र के दौरान और संसद के सत्र आरंभ होने के 40 दिन पूर्व तक और संसद के सत्र आरंभ होने के 40 दिन बाद तक। यानी कि आप समझिए कि एक तरह से उन्हें छूट दी जाती है कि आप लोग अपने क्षेत्र का मुहाना करिए, जाइए, देखिए, और सत्र के दौरान भी एक तरह से उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है और सत्र खत्म होने के 40 दिन बाद तक भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। ठीक है, एक ही बात याद रखिए, दीवाने मामलों में है। संघीय मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी साहब। भारत की संपरीक्षा और लेखा प्रणालियों का प्रधान कौन होता है? भारत का नियंत्रक एवं एवं महालेखा परीक्षक। लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? लोकसभा के सदस्य। उन्हीं में से आप देखते हैं कि एक चुन लिया जाता है। कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी? सुचेता कृपलानी। और उत्तर प्रदेश की ही नहीं, पूरे भारत में किसी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी। ठीक है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। याद रखिए, उप प्रधानमंत्री का पद कोई आपका संविधान में नहीं दिया गया है। ये तो आप जानते हैं कि उप मुख्यमंत्री भी बनाए जाने लगे। अब तो आप देखते हैं कि चार चार उप मुख्यमंत्री बना दिए जाते हैं, कहीं दो तीन तीन बना देते हैं, इसलिए कि उनका आप समझिए कि कहीं गठबंधन है तो एक मुख्यमंत्री हो गया, दो और नेता जो चालू हैं एक तरह से आपके ये अलग हो सकते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं सीधी सी बात कि वो अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा साधने के लिए इस तरह के पद दे दिए जाते हैं। सबसे लंबी अवधि तक एक ही विभाग का कार्य संभालने वाले केंद्रीय मंत्री कौन थे? राजकुमारी अमृत कौर। दादरा एवं नगर हवेली किस न्यायालय के क्षेत्र अधिकार में आता है? मुंबई उच्च न्यायालय। किस वर्ष से पूर्व उपराष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति के पश्चात पेंशन का प्रावधान नहीं था? उन्नीस सौ संतानवे से पूर्व। मूल संविधान में राज्यों को कितनी प्रवर्गों यानी कि कितने भागों में बांटा गया? चार। संविधान में किस भाग में संविधान संशोधन का प्रावधान है? भाग 20 में, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, तीन सौ अड़सठ। सरकारी समितियों के गठन किस भाग में किया गया है? भाग नौ खा में। संविधान के किस संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था और याद रखिए उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है। कब की बात है? उन्नीस सौ छिहत्तर की बात है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। लोकसभा सदस्य सदस्यता के लिए उम्मीदवार को कितने वर्ष से कम नहीं होना चाहिए? अगर आपकी उम्र 25 वर्ष हो चुकी है तो आप लोग लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। वहीं राज्यसभा की बात करें तो 30 साल अगर आपकी उम्र हो चुकी है तो राज्यसभा का सदस्य बन सकते हैं आप लोग। और अगर आप लोग 35 साल के हो चुके हैं तो आप लोग राष्ट्रपति और राज्यपाल भी बन सकते हैं। ठीक है, मूल अधिकारों को असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां किस अनुच्छेद में है? ये अनुच्छेद तेरह में। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस, यानी कि कहने का मतलब है कि आपको जो मौलिक अधिकार दिए गए उनका हनन करता है कोई, आपसे छीनता है, तो आर्टिकल बत्तीस के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगा एक तरह से।
छह वर्ष से कम आयु के बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का उपबंध किस अनुच्छेद में किया गया? ये आर्टिकल 45 में। राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति किसमें है? अनुच्छेद बहत्तर में। धन विधेयक का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया? अनुच्छेद 110 में। राज्यपाल की नियुक्ति संबंधी प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 155 में। ठीक है, दिल्ली के संबंध में किस अनुच्छेद में विशेष प्रबंधन की बात करी गई है? आर्टिकल तीन सौ उनतालीस का का। संपत्ति का अधिकार किस अनुच्छेद में स्थानांतरित किया गया है? आर्टिकल 300 ए या का में। आर्टिकल अनुच्छेद 300 का में। पहले आप जानते हैं कि मौलिक अधिकार हुआ करता था, लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसे हटा दिया गया है। अब आपका कानूनी अधिकार रह गया है। अनुच्छेद 312 का संबंध किससे है? तो अखिल भारतीय सेवाओं से। राज्य और संघ के लिए लोक सेवा आयोग का गठन किया जाएगा, किस अनुच्छेद में बात की गई है? 315 में। लोकसभा में एसटी, एससी, एसटी के लिए स्थानों के आरक्षण यानी कि सीटों के आरक्षण की बात किस अनुच्छेद में की गई? 330 में। तो जम्मू कश्मीर में आप सभी जानते हैं कि 370 का प्रावधान था, लेकिन अब हटा दिया गया है। 2019 में सब कुछ खत्म कर दिया गया है। 370 की अभी अभी आप देखेंगे धाराएं, एक आध धारा अभी भी बची हुई है। लेकिन अब जो आप देखते हैं ना कि स्पेशल शक्ति मिली हुई थी, देखिए अब एक लाइन में आपसे कहा जाए वो सभी प्रावधान लागू होंगे जम्मू कश्मीर में जो बाकी राज्यों में लागू होते थे। प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व के आदर्शों को कहा कहाँ से लिया गया है? फ्रांस की क्रांति, ठीक है, सत्रह सौ नवासी में हुई थी, आप जानते हैं। संविधान के किन अनुच्छेदों में मौलिक अधिकार वर्णित हैं? तो अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक, भाग 3 में, ठीक है। भारतीय संविधान के किस दिन से पूर्णता लागू माना जाता है? 26 जनवरी 1950 से। लेकिन आप देखिए कि 26 जनवरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ लागू हो गया था, लेकिन पूरी तरह से 26 जनवरी 1950। संविधान के किस अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद इक्यावन का में, ठीक है, भाग 4 का में, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा का गठन वर्णित किया गया है? अनुच्छेद 80 में। संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण की बात की गई है? अनुच्छेद 50 में। किस अनुच्छेद में संसद के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किया गया है? 108 में, अनुच्छेद 108 में। आप लोग याद रखिए, संयुक्त अधिवेशन को बुलाता कौन है? राष्ट्रपति, लेकिन इसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है? तो याद रखिए आर्टिकल 123, अनुच्छेद 123 के अंतर्गत। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कार्य एवं शक्तियां किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद एक सौ उनचास में। राज्यों की महाधिवक्ता का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 165 में। राष्ट्रपति के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांग सकता है? अनुच्छेद 143 में। राज्यों की राजभाषा के विषय में किस अनुच्छेद को पढ़ा जाता है? अनुच्छेद अनुच्छेद 345 को।
वित्तीय आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? अनुच्छेद आर्टिकल 360, लेकिन अभी तक कभी नहीं हुई है और ऊपर वाले से दुआ करिए कि ना हो कभी। पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की गई थी? 31 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। देखिए आपका राष्ट्रपति शासन पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में लगा था, लेकिन राष्ट्रीय आपातकाल जो आप देखते हैं तीन सौ बावन आर्टिकल के तहत लगता है, ये 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में, जब हमारा और आप देखते हैं यानी कि भारत और चाइना का ये युद्ध हुआ था। भारत के नागरिकों को कितनी प्रकार की नागरिकता प्राप्त है? एकल नागरिकता। लेकिन वहीं आप लोग अमेरिका में जाएंगे तो दोहरी नागरिकता होती है, उनके स्टेट की अलग नागरिकता होती है। समझ रहे हैं? हमारे उत्तर प्रदेश के आप निवासी हो सकते हैं, लेकिन नागरिकता आपको इंडियन होगी, भारतीय होंगे। भारतीय स्वाधीनता अधिनियम को किस दिन ब्रिटिश सम्राट की स्वीकृति मिली थी? 21 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? 22 भागों में। आप लोग गिनती से आप देखेंगे 22 ही आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखिए। किस अनुच्छेद में लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता प्रदान की गई है? अनुच्छेद 16। केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? वित्त आयोग, अनुच्छेद 280 में। और याद रखिए, एक क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, वित्त आयोग की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई? तीन सौ, माफ करिए, दो सौ अस्सी में, दो सौ अस्सी में। और चुनाव आयोग की 324 में, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। किस अनुच्छेद में पुरुषों और स्त्रियों दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन की बात की गई है? ये आर्टिकल उनतालीस तीन चार में। किस तरह से भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है? जन्म, वंशानुगत, पंजीकरण से। मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। भारत की संसदीय प्रणाली पर किस देश का संविधान का स्पष्ट प्रभाव देखते हैं? ब्रिटेन का, क्योंकि आप जानते हैं कि अंग्रेजों ने हमारे ऊपर बहुत सालों तक राज किया। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की की प्रेरणा किस देश के संविधान से? आयरलैंड। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? दक्षिण अफ्रीका, जहां आप जानते हैं हमारे गांधी जी कुछ समय तक रहे थे। भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया अट्ठाईसवां राज्य कौन सा था? झारखंड। पहला संवैधानिक संशोधन अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। पहला संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में, जब आपके याद रखिए पहला संवैधानिक संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु उम्मीदवार की अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु अधिकतम पूछ रहा है, कोई सीमा नहीं है। अगर आप अस्सी नब्बे साल के हैं तब भी आप लोग राष्ट्रपति बन सकते हैं, लेकिन न्यूनतम पूछे तो पैंतीस साल। भारत का संविधान कब अंगीकार किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। किस वर्ष गांधी जयंती के, के दिन केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना की गई थी? उन्नीस सौ पचासी। विधान परिषद को समाप्त करने वाली आखिरी राज्य कौन था? तमिलनाडु। आप देख रहे हैं कि पश्चिम बंगाल बनाने की बात कर रहा है अब।
लोकसभा का सचिवालय किसकी देखरेख में काम करता है? संसदीय मामलों के मंत्री। राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है, यह कथन कई बार पूछा जा चुका है। सरोजनी नायडू ने कहा था, याद रखिए सरोजनी नायडू ने कहा था। देश के किस राज्य में सर्वप्रथम गैर कांग्रेसी सरकार गठित हुई थी? केरल में, उन्नीस सौ सत्तावन में। केरल अच्छा राज्य है, ठीक है। किस राज्य की विधान परिषद की सदस्य संख्या सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश, 403 के करीब आपको देखने को मिलेगा। लोकसभा में 80, राज्यसभा में आप देखेंगे 31 और आपकी विधान परिषद में 100 सीटें देखने को मिलेंगी। सबसे ज्यादा सीटें चारों सदन में आप देखिए, चारों आप देखेंगे कि यही देखने को मिलेगी, लोकसभा हो, राज्यसभा हो, विधानसभा हो, विधान परिषद हो। और इसीलिए आप देखते हैं कि ऐसा माना जाता है कि दिल्ली की गद्दी है उसका रास्ता कहाँ से शुरू होता है? उत्तर प्रदेश से, ठीक है। और आप समझते हैं कि उत्तर प्रदेश ने बहुत सारे प्रधानमंत्री भी दिए हुए हैं देश को। अभी आपके जो वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, बनारस से आते हैं चुनकर। प्रत्येक राज्य में अनुसूचित जाति जनजातियों की सूची कौन तैयार करता है? प्रत्येक राज्य के राज्यपाल के परामर्श से राष्ट्रपति। भारतीय संविधान में तीन सूचियों की व्यवस्था की गई है। भारत शासन अधिनियम 1935 से ली गई है, ठीक है। एक तरह से आप देते हैं संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची। जनता पार्टी के शासन के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। को, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। दल बदल से संबंधित किसी प्रश्न या विवाद पर अंतिम निर्णय किसका होता है? सदन के अध्यक्ष का। 1922 में किस व्यक्ति ने मांग की थी कि भारत की जनता स्वयं अपने भविष्य का निर्धारण करेगी? महात्मा गांधी ने। संसद पर होने वाले खर्चों का पर नियंत्रण किसका रहता है? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का। राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन थी? बी एस रमा देवी। संसद का कोई सदस्य अपने अध्यक्ष की पूर्व अनुमति लिए बिना कितने दिनों तक सदन में अनुपस्थित रह सकता है और उसका स्थान रिक्त घोषित कर दिया जाता है? 60 दिनों तक। अगर कोई अनुपस्थित रहता है बिना बताए तो उसे खाली मान लिया जाता है, ठीक है। उसका काम क्या है जब वो यही नहीं कर पाएगा? वह कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? राज्यसभा। देखिए आप समझते हैं कि उपराष्ट्रपति को कौन, आपको मालूम होगा कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, लेकिन सभापति होता है। और उपसभापति की बात की जाए तो वो राज्यसभा का सदस्य ही होता है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। जवाहरलाल नेहरू के डेथ के बाद यानी कि किसके, किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया था? गुलजारी लाल नंदा ने। राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस जिले से हुई थी? नागौर, राजस्थान से। किसकी सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना के। संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ छियानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था। इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए थे? 208। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के कितने अनुच्छेद प्रारंभ हो गए थे? कुल 15। संविधान दिवस और विधि दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष आप देखिए 26 नवंबर को। मतदाता दिवस कब मनाते हैं? 25 जनवरी को। एक तरह से वोटरों, मतलब एक तरह से जनता को जागरूक करने के लिए कि आपका वोट की कीमत है, आपके वोट से ही प्रधानमंत्री तक बनते हैं लोग। किस संशोधन द्वारा गोवा, दमन और द्वीप का भारतीय संघ में एकीकरण किया गया था? ये था बारहवां संशोधन, संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। मताधिकार के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की से संविधान संशोधन द्वारा की गई थी, इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में। ये याद रखिएगा, कई बार पूछ लिया है। अगर आप पहले देखिए 21 साल के होते थे आप लोग तभी वोट डाल पाते थे, वोटर लिस्ट में आप लोग जुड़ पाते थे। अब आप देखते हैं कि 18 साल के हो जाते हैं तो आप लोग वोट पे डालने जाते हैं। आप लोग लोकसभा सदस्य को भी चुनते हैं, विधानसभा सदस्य को भी चुनते हैं, अपने लोकल बॉडी के जो भी सदस्य होते हैं उन्हें भी चुनते हैं। तो इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को छह वर्ष से घटाकर पांच वर्ष कर दिया गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन, माफ करिए चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। याद रखिए इंदिरा गांधी ने तो छह वर्ष कर दिया था, लेकिन आप सम, यहाँ आप लोगों को याद रखना है चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। कब? 1978 में। और चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ही आप देखते हैं कि संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा लिए, हटा दिया गया था और कानूनी अधिकार बना दिया गया था। और बयालीसवां संविधान संशोधन आप देखते हैं कि 1976 में होता है, इंदिरा गांधी के समय। और आप जानते हैं कि बहुत बड़ा संविधान संशोधन किया गया था, बहुत सारे संशोधन, तो इसीलिए आप लोग बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत भूतपूर्व देसी रियास राजाओं के पीवी पर्स को समाप्त कर दिया गया था? तो ये छब्बीसवां संशोधन था, संविधान संशोधन। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया था? तिरपनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी। संसद को मौलिक अधिकारों में परिवर्तन का अधिकार किस संशोधन द्वारा दिया गया था? चौबीसवां संविधान संशोधन था उन्नीस सौ इकहत्तर का। दल बदल कानून के लिए दसवीं अनुसूची किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी? इससे भी आपका क्वेश्चन कई बार आ चुका है। तो बावनवा था ये फिफ्टी टू बा संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में। लघु संविधान किसे कहते हैं? बयालीसवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। पैंसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था और एस टी एस सी के लिए आयोग की गठन की बात की गई थी। और आप जानते हैं कि एस सी के लिए आपका तीन सौ अड़तीस, आर्टिकल तीन सौ अड़तीस और अनुसूचित जनजाति के लिए आपका तीन सौ अड़तीस का में दिया गया व्यवस्था। एक सौ उन्नीसवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? बांग्लादेश और भारत सीमा से। आप लोग ऐसा करिएगा, लास्ट में जो क्लास हम लोगों ने ली थी उसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। उससे क्या होगा कि आपके सभी जो भी आपके अनुच्छेद हैं, जो आपके भाग हैं, जो आपकी अनुसूचियां हैं, उन सबको हम लोगों ने एक एक करके बताया हुआ है, तो आप उसे आप लोग एक बार बस सुन लीजिएगा, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को भी देख लेना, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस थे आपके, हो सकता है कि दो चार क्वेश्चंस आपके आ जाएं आपकी परीक्षाओं में। चलिए मिलते हैं हम लोग एक नई क्लास में आगे।